धन्य है वह जन जो अपने राष्ट्र का गुणगान करे। नमन करता हूँ उन्हें जो निज बोली और भाषा का सम्मान करे। तो अपनी बोली और अपनी भाषा को सम्मान दिलाने के लिए मैं अपनी व्याकरण की सीरीज़ का भाग चार आप लोगों के सामने लेके प्रस्तुत हूँ। तो आज की कक्षा का प्रारंभ हम लोग करेंगे पिछली कक्षाओं से कुछ लेते हुए। तो पिछली कक्षा में हमने जाना कि hindi vyakaran के पांच भेद होते हैं। hindi vyakaran hindi vyakaran के पांच भेद हैं। पहला है hindi vyakaran के पांच भेद हैं। पहला है varnvichar, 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 और दूसरा है शब्द विचार, शब्द विचार, तीसरा है वाक्य विचार, वाक्य विचार, चौथा है चिन्ह विचार, चिन्ह विचार, और पांचवा है वह है छंद विचार, छंद विचार। तो अब जरा हम इनके बारे में संक्षेप में फिर से जान लेते हैं। varnvichar होता क्या है? hindi vyakaran के जिस भाग में वर्ण के बारे में बताया जाता है, यानी कि वर्ण की उत्पत्ति का कैसे हुई, वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है, वर्ण के कितने भेद है, वर्ण का वर्गीकरण किन किन आधारों पर किया गया है, वर्ण के संयोग से यानी कि वर्ण की संधि से क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें जहाँ जहाँ पे हम जानते हैं वर्ण, उसे varnvichar कहा जाता है। उसके बाद बात आती है शब्द विचार की। तो शब्द विचार यानी कि hindi vyakaran के जिस भाग में शब्द के बारे में बताया जाता है, यानी कि शब्द के बारे में क्या, तो शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, उत्पत्ति के आधार पर शब्द कितने प्रकार के हैं, रचना के आधार पर शब्द कितने प्रकार के हैं, विकार के आधार पर ये परिवर्तन यानी कि परिवर्तन के आधार पर कितने प्रकार के हैं, शब्द अलग-अलग शब्दों का क्या अर्थ है, तो वह अर्थ के आधार पर भी हम शब्द के बारे में जानते हैं। तो hindi vyakaran के जिस भाग में उसकी चर्चा की जाती है उसे हम कहते हैं शब्द विचार। अरे भैया ये क्या हो गया, ये है वाक्य विचार। वाक्य विचार, वाक्य विचार किसे कहते हैं? वाक्य आपने सीखा क्या? वर्ण, जैसे कि अ आ, अ आ सीख के ही तो आप रह नहीं गए। अ से आपने क्या सीखा? अ से अनार। तो अनार क्या है? एक शब्द है। लेकिन अनार पौष्टिक आहार है, अनार पौष्टिक आहार है। यह क्या है? वाक्य है। यहाँ पे हमने क्या किया? शब्द को एक व्यवस्थित क्रम में बना दिया जिससे कि एक स्पष्ट अर्थ प्रकट होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? वाक्य। तो hindi vyakaran के जिस भाग में वाक्य के बारे में बताया जाता है उसे हम वाक्य विचार कहते हैं। उसके बाद बात आती है कि आपने क्या वर्ण के बारे में जान लिया, शब्द के बारे में जान लिया, वाक्य के बारे में जान लिया, लेकिन जब तक आपको चिन्ह की सही जानकारी नहीं होगी तब तक आप किसी भी बात को स्पष्ट तरीके से लिख के प्रस्तुत नहीं कर पाएंगे। यानी कि कहने का मतलब है चिन्ह की के का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, चिन्ह की बहुत बड़ी भूमिका है। अब जरा इसको हम समझ लेते हैं एक उदाहरण से। देखिए, एक ही तरह का दो वाक्य है, ये एक वाक्य ये है और दूसरा भी यही वाक्य लिखता हूँ, और दोनों का अर्थ यानी कि दोनों का सेंस अलग अलग हो जाएगा, दोनों से की समझ अलग अलग हो जाएगी। अब जैसे देखो, अब इसमें सिर्फ और सिर्फ एक अल्प विराम, जिसको आप अंग्रेजी में कहते हो कोमा, तो अल्प विराम के के कारण इसमें परिवर्तन आ जाएगा। जैसे कि एक में मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और एक में यहाँ पे लगा देता हूँ, तो देखिए इसका मतलब क्या है, रोको मत जाने दो। इसका मतलब हो गया कि इसमें रोकने के लिए कहा जा रहा है, रोकना है, नहीं जाने देना है। और दूसरे में दूसरा है कि कहा जा रहा है रोको मत जाने दो, दूसरे में कहा जा रहा है कि जाने दो, रोकना नहीं है, जाने दो। जैसे कि कोई कई बार क्या होता है, कुछ जिद्दी बच्चा होता है तो जिद्दी बच्चे को हम लोग कहते हैं कि इसे रोको मत, जाने दो। और अगर कुछ ज़्यादा ही अगर गुस्से में होते हैं तो कहते हैं रोको मत, जाने दो। तो यहाँ पे क्या हुआ कि रोको अल्प विराम, थोड़ी देर के लिए विराम हुआ, रोको, रोको पे हमने जोर दिया, रोको मत जाने दो, एक साथ हमने बोला रोको मत जाने दो। तो इस तरीके से चिन्ह की बहुत बड़ी भूमिका है भाषा में। और जब चिन्ह की जानकारी भी हमें हो जाती है तब हम सीखते हैं छंद के बारे में। छंद रचना, छंद यानी कि छंद दो प्रकार के होते हैं, गद्य और पद्य। तो गद्य जैसे कि कहानी लेखन, संवाद लेखन, पत्र लेखन इत्यादि। और कविता, चौपाई, कविता में भी जैसे चौपाई है, सोरठा है, दोहा है, तो इस तरीके से ये जो होते हैं ये छंद है। उसके बाद अब बात करते हैं हम लोग varnvichar के बारे में। तो varnvichar किसे कहते हैं? varnvichar, varnvichar hindi vyakaran के जिस भाग में, hindi vyakaran के जिस भाग में वर्ण के बारे में बताया जाता है, hindi vyakaran के जिस भाग में, जिस भाग में वर्ण के बारे में बताया जाता है, वर्ण के बारे में बताया जाता है, बताया जाता है, उसे varnvichar कहते हैं। यानी कि hindi vyakaran के जिस भाग में, यानी कि वह भाग जो है ना, वो पूरा का पूरा भाग जिसमें वर्ण के बारे में चर्चा की जाती है, उसे varnvichar कहते हैं, उसे varnvichar कहा जाता है, उसे varnvichar कहा जाता है। अब आपके मन में एक प्रश्न उत्पन्न हुआ होगा कि आखिर ये वर्ण किसे कहते हैं और ये होना भी चाहिए। यदि आपको के मन में प्रश्न नहीं आते हैं तो इसका मतलब है कि आपका ध्यान पढ़ाई में नहीं है। प्रश्न आना चाहिए कि आखिर ये क्या है, और अगर प्रश्न आता है तो आप लोग टिप्पणी ज़रूर करें, यानी कमेंट करके मुझे अवश्य बताएं अगर आपका किसी तरह का कोई कन्फ्यूज़न हो। और देखिए, हालांकि पूरी वीडियो अगर लगातार आपने देखी है, मेरी पिछली भी वीडियो देखी है और अब आगे की भी वीडियो देखेंगे तो किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं रह जाएगा, किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूज़न नहीं रह पाएगा, किसी, किसी भी तरह का डाउट नहीं हो पाएगा। लेकिन फिर भी अगर किसी भी प्रकार का कोई डाउट होता है तो आप एक कमेंट करके अवश्य बताएं। तो अब देखिए, अगला प्रश्न आपके दिमाग में इसी परिवार, इस लाइन को पढ़ने के बाद आपके दिमाग में एक प्रश्न आया होगा कि आखिर वर्ण किसे कहते हैं। तो आइए जानते हैं वर्ण किसे कहते हैं। तो वह वह अस्पष्ट मूल ध्वनि, अस्पष्ट मूल ध्वनि। देखिए, ध्वनि तो कुछ भी हो सकती है। अब जैसे कि ये मार्कर है, मार्कर को हमने ऐसे दबाया, इससे भी एक ध्वनि उत्पन्न हुई, लेकिन ये स्पष्ट नहीं है। तो अब यहाँ पे क्या लिखा है, वह अस्पष्ट मूल ध्वनि, मूल ध्वनि, वह अस्पष्ट मूल ध्वनि जिसका खंड या टुकड़ा, जिसका खंड या खंड या टुकड़ा ना किया जा सके, टुकड़ा ना किया जा सके, जा सके, उसे उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं, उसे वर्ण कहते हैं, उसे वर्ण कहते हैं। अब जैसे देख लीजिए, उसे वर्ण कहते हैं। इसके लिए हम एक शब्द लेते हैं उदाहरण के लिए, जैसे मैं बोलता हूँ सेब। सेब, सेब एक शब्द है, इसमें दो ध्वनि है, एक है से और दूसरी ध्वनि है ब। तो सेब में दो ध्वनि उत्पन्न होती है और से को भी हम अलग अलग कर सकते हैं, जैसे स, स प्लस ए, फिर ब हलंत प्लस अ। तो अब ये जो है ना, ये स, ए, ब और अ, अब इनमें से किसी का भी आप फिर से विभाजन नहीं कर सकते, इसका खंड नहीं कर सकते, इसका टुकड़ा नहीं कर सकते। तो इसे हम क्या कहते हैं कि यही वह मूल ध्वनि है जिसको हम क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं। अब वर्ण के वर्गीकरण की अब हम लोग बात करते हैं। वर्ण के का वर्गीकरण, वर्ण का वर्गीकरण, तो वर्ण के वर्गीकरण की को वर्ण का जो वर्गीकरण है, वर्णों का वर्गीकरण, वर्गीकरण, वर्णों का वर्गीकरण। तो वर्णों का के वर्गीकरण की अगर बात करें तो वर्णों को मुख्य रूप से तीन आधार पर वर्गीकृत किया गया है। पहला है उच्चारण के आधार पर, उच्चारण के आधार पर, उच्चारण के आधार पर। और दूसरा है आपका वायु प्रक्षेपण के आधार पर। वायु प्रक्षेपण क्या होता है? वायु प्रक्षेपण, वायु प्रक्षेपण के आधार पर, यानी कि वायु प्रक्षेपण का मतलब है प्रक्षेप करना, यानी कि निकलना। मुंह से जब हवा निकलती है, किसी भी वर्ण को हम उच्चारण करते हैं, मुंह से हवा निकलती है, थोड़ी मात्रा में निकलती है या ज़्यादा मात्रा में निकलती है, उसके आधार पर, यानी कि वायु प्रक्षेपण के आधार पर, वायु प्रक्षेपण के आधार पर। और तीसरा जो आधार है वह है स्वर तंत्रियों के आधार पर, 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 ठीक है जी। अब देखिए, उच्चारण के आधार पर वर्ण को तीन वर्गों भागों में बांटा गया है, यानी तीन प्रकार के होते हैं उच्चारण के आधार पर वर्ण। पहला है स्वर वर्ण, स्वर वर्ण, और दूसरा है व्यंजन वर्ण, व्यंजन वर्ण, और तीसरा है आपका अयोगवाह, अयोगवाह, अयोगवाह। वायु प्रक्षेपण के आधार पर वर्ण को दो प्रकार से हम बांट सकते हैं। पहला है आपका अल्प प्राण, अल्प प्राण, और दूसरा है महाप्राण, महाप्राण। उसके बाद अगर बात करें स्वर तंत्रियों के आधार पर, तो स्वर तंत्रियों के आधार पर घोष वर्ण दो दो वर्गों में इसको बांट सकते हैं, यानी दो प्रकार के होते हैं ये। एक को कहते हैं घोष वर्ण, या इसी को हम लोग कह सकते हैं सघोष वर्ण, और दूसरा है अघोष वर्ण, अघोष वर्ण, अघोष वर्ण। तो अभी फिर से हम एक, इसको एक बार देखते हैं। उच्चारण के आधार पर वर्ण को तीन प्रकार से हम बांट सकते हैं, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण और अयोगवाह। वायु प्रक्षेपण के आधार पर, यानी कि मुंह से जो हवा निकलती है, कम निकलती है, ज़्यादा निकलती है, उसके आधार पर हम वर्णों को दो वर्गों में बांट सकते हैं। पहला है अल्प प्राण, दूसरा है महाप्राण। अल्प प्राण, अल्प मतलब थोड़ा, और प्राणवायु यानी कि हमारे मुख से, यानी कि हमारे अंदर जो है वायु, उसको कहते हैं प्राणवायु। वायु से ही हमारी, हमारा प्राण है, तो इसलिए इसको हम कह सकते हैं अल्प प्राण कहते हैं, और महाप्राण। उसके बाद स्वर तंत्रियों, यानी कि हम कुछ भी बोलते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमारी तंत्रिकाएं, यानी तंत्र अलग अलग स्वर की तंत्र हैं, तो उसमें कंपन होती है, तो झंक्री झंकार उत्पन्न होता, उससे क्या होती है, उच्चारण, उच्चारण होता है। तो उसके आधार पर दो भाग, दो प्रकार के होते हैं, एक को कहते हैं घोष वर्ण और दूसरे को कहते हैं अघोष वर्ण। तो अभी हमने ये जाना, और इससे आगे की चर्चा हम लोग करेंगे, आखिर स्वर वर्ण किसे कहते हैं, व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं, अयोगवाह क्या होता है, तो स्वर वर्ण के कितने प्रकार के हैं, व्यंजन वर्ण के कितने प्रकार हैं, अयोगवाह क्या होता है, अयोगवाह इसे क्यों कहते हैं, अनुनासिक क्या होता है, निरानु निरानुनासिक क्या होता है, ये सारी बातें हम इससे अगली वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद पूरी वीडियो देखने के लिए। फिर से पुनः धन्यवाद।